Hello guys welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि तुम कैसे कम से कम UC में material एंड mini material निकाल सकते हो। हम सबसे ज़्यादा यहाँ पे तो UC स्पेंड के बारे में ही बात करने वाले हैं। एक ही ट्रिक है, वो भी तुम्हें पता होंगी कि तुम कैसे फ्री में complete modification material and mini material निकाल सकते हो। वो भी तुम्हें इस वीडियो के एंडिंग में मैं बता दूंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर करना, अगर तुमने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। सबसे पहले मैं तुम्हें लेके चलता हूँ BGMI के क्रेट सेक्शन में। यहाँ पे जो जो इवेंट चल रहे हैं जिससे तुम कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल निकाल सकते हो या फिर mini material निकाल सकते हो, वो मैं तुम्हें पहले बता देता हूँ। सबसे पहले हम जिस क्रेट की बात करेंगे वो होगा विंटर क्रेट। इस क्रेट में तुम्हें M four one six glacier and A K M glacier देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे ही तुम इस क्रेट को ओपन करोगे, इस क्रेट का दिन का पहला स्पिन तुम्हें सिर्फ 30 UC में देखने के लिए मिलेगा। मैंने इस क्रेट से दिन के पहले स्पिन 30-30 UC में करके अभी तक 3 कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल निकाल लिए हैं और मेरी बहुत सारी गन्स को भी अपग्रेड कर लिया है। तुम्हें इस क्रेट से 5 mini material भी मिल सकते हैं, 3 mini material भी मिल सकते हैं और एक mini material भी मिल सकता है और कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल भी तुम्हें इस क्रेट से मिल सकता है। और अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी चलती है तो तुम्हें यहाँ से M four one six glacier या फिर ए के एम ग्लेशियर भी निकल जाएंगे। तो ये सबसे पहला क्रेट है जिसका तुम फ़ायदा उठा सकते हो। नाउ हम बात कर लेते हैं सेकंड क्रेट के बारे में जिसका नाम है कैंडी ब्लास्ट क्रेट। सबसे पहले मैं तुम्हें बता देता हूँ कि इस क्रेट में तुम्हें एस थर्टी टू का एक अपग्रेडेबल गन स्किन देखने के लिए मिलेगा एंड इसी के साथ में तुम्हें थॉमसन का अपग्रेडेबल गन स्किन भी देखने के लिए मिलेगा, जिसे अभी तुम स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड इस क्रेट से भी तुम्हें mini material मिल सकते हैं एंड कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल मिल सकता है। और इस क्रेट का दिन का पहला स्पिन तुम्हें देखने के लिए मिल जाएगा 42 UC में। इस क्रेट से तुम्हें 3 mini material भी मिल सकते हैं, 5 mini material भी मिल सकते हैं और अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी चलती है तो तुम्हें कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल भी यहाँ से मिल सकता है। और अगर तुम्हारी किस्मत कुछ ज़्यादा ही बेटर चलती है तो फिर तुम्हें यहाँ से एस थर्टी टू का upgradable gun skin forty two UC में मिल जाएगा। मुझे ऑलरेडी 42 UC में यहाँ से एस थर्टी टू का अपग्रेडेबल गन स्किन मिल गया था एंड सात कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल भी मिले थे, जिससे मैंने इस गन को अपग्रेड भी किया है। तुम देख सकते हो मैंने इस गन स्किन को हिट इफेक्ट तक अपग्रेड कर लिया है। तो ये क्रेट भी बहुत ज़्यादा वर्थ it है, तुम इस पर भी पैसा लगा सकते हो। नाउ हम बात कर लेते हैं हमारे थर्ड क्रेट के बारे में जिसका नाम है आर एस क्रेट। मैंने अभी तक जितने भी BGMI and PUBG mobile में क्रेट देखे हैं जिससे complete modification material and mini material मिलते हैं, उनमें मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट क्रेट लगा है आर एस क्रेट। क्योंकि मैं मजाक नहीं कर रहा, अगर तुम इस क्रेट पे 2000 UC स्पेंड करते हो तो लगभग 7 से 8 कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल, मैं mini material की बात नहीं कर रहा हूँ, कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल की बात कर रहा हूँ। तुम कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल निकाल सकते हो, वो भी 7 से 8 या उससे भी ज़्यादा। बहुत ज़्यादा शानदार है ये क्रेट, तुम इस पर जितना UC लगाना चाहो लगा सकते हो। और इस क्रेट का दिन का पहला स्पिन तुम्हें सिर्फ 30 UC में देखने के लिए मिलता है।
जो टोटली वर्थ इट है। अगर तुम इस क्रेट पे भी पैसा लगाना चाहते हो तो तुम लगा सकते हो, यहाँ से तुम्हें बहुत ज़्यादा मटेरियल मिल जाएंगे। अगर मैं तुम्हें कंपैरिजन करके बताऊँ कि जिन सारे क्रेट्स के बारे में मैंने अभी बात की है तो उनमें सबसे ज़्यादा बेस्ट क्रेट है आर एस क्रेट। तो अगर तुम भी इस पे पैसा लगाना चाहते हो तो बिल्कुल आंखें बंद करके लगाना, क्योंकि इस क्रेट से कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल की बारिश होती है। नाउ हम बात कर लेते हैं दस UC वाले इवेंट्स की, जिसमें सबसे पहला इवेंट है फूल्स ब्लेसिंग अल्टीमेट सेट। अगर तुम यहाँ पे दिन का पहला स्पिन सिर्फ दस UC में करते हो तो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है कि तुम्हें यहाँ से mini material मिल सकते हैं, क्योंकि अभी तक मुझे सिर्फ इसी इवेंट से 29 mini materials मिल चुके हैं। और अगर तुम्हें mini material नहीं भी मिलते, सिर्फ दस UC लगाने पे ये कार्ड्स मिलते हैं, तो इन कार्ड के एक्सचेंज में भी तुम mini material ले सकते हो। जैसे कि अभी तुम स्क्रीन पे देख सकते हो, तुम्हें यहाँ से ये 20 फूल्स कार्ड को एक्सचेंज करने पे एक mini material मिलता है। और सबसे खास बात है कि दिन का पहला स्पिन सिर्फ दस UC में होता है, तो ये वाला इवेंट बहुत ज़्यादा वर्थ इट है, तुम इस पर पैसा लगा सकते हो और यहाँ से mini material and complete modification material भी निकाल सकते हो। नाउ हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट इवेंट के बारे में, जिसका नाम है फ्लैश स्ट्राइकिंग। ये एक बहुत ही ज़्यादा शानदार इवेंट है जहाँ पे तुम्हें दिन का पहला स्पिन सिर्फ दस UC में देखने के लिए मिलता है। और अगर तुम दिन का पहला स्पिन दस UC में करते हो तो तुम्हारा ये लक बार इंक्रीज होता रहता है, और जैसे ही ये लक बार इंक्रीज होके हंड्रेड हो जाएगा तो तुम्हें यहाँ से एक कंप्लीट फ्लैश जैम मिल जाएगा, जिसके एक्सचेंज में तुम यहाँ से एक कंप्लीट मॉडिफिकेशन मटेरियल बाय कर सकते हो। और अगर तुम्हें ये जैम पीसेस में मिलते हैं तो तुम पाँच जैम पीस में ही एक mini material बाय कर सकते हो, जो बहुत ज़्यादा वर्थ इट है। तुम इस पर भी UC लगा सकते हो। तो ये कुछ पेड इवेंट्स थे जहाँ से तुम complete modification material and mini material निकाल सकते हो। और जैसे कि तुम सब लोग ये अच्छे तरीके से जानते हो, 2.9 के अपडेट के बाद से हमें एजी करेंसी से mini material मिल रहे हैं, तुम वहाँ से भी निकाल सकते हो। अब एजी करेंसी कैसे निकालना है तो उससे रिगार्डिंग मैंने बहुत सारे वीडियो बना के मेरे चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, तुम उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो। तो यही था जो तुम्हें आज के इस वीडियो में बताना था। आई होप तुम्हें ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर तुम्हें ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और मेरा काम काम का लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। मैं मिलता हूँ तुमसे फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।